तो दोस्तों अगर आपके पास Bank of India का debit card है और इस debit card को किसी भी e-commerce website में जाके अगर यूज़ कर रहे हैं चाए वो फिलिप card हो, Amazon हो या कोई भी shopping site में जाके debit card को जब वहाँ पे add करते हैं payment के लिए वहाँ पे process complete करते हैं तो payment क्या होता है वहाँ पे field बता देता है उसके पारम बताने वाला अगर आपको यह problem देख रहे हों ही रहा है तो debit card facility को कैसे enable कीजेगा कौन से setting को enable कीजेगा जिसी यह total transaction आपका easy तरीके से यहाँ पे हो जाए मैंने यहाँ पे पहले ATM machine से बता दिया है कि ATM machine से कैसे इस facility को enable करते हैं अगर आपने उस video को नहीं देखा तो उस video को भी देख सकते हैं और इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ mobile banking की थुरू mobile banking की थुरू कैसे आप यहाँ पे कर सकते हैं तो सबसे पहले आप play store में जाए और play store में जाने के बाद आपको search करना है bank of India bank of India का by mobile banking application को सबसे पहले आप इसको install करें install करने बाद इस application को आप आपको यहाँ पर open करना जैसे open किजिएगा सबसे पहले language को आपको यहाँ पर चूज करना है term and condition यहाँ पर मिलेगा इसको select करना है then accept पर क्लिक करना है फिर से accept वाले option में जाना है then उसके बाद register mobile number automatic यहाँ पर verify होगा OTP आएगा और इस OTP को fill up करने के लिए allow पर click करना है य automatic यहाँ फिल अप होगा then verify OTP पर आपको click कर देना है जैसे आप यहाँ पर click करते है click करने के बाद आपको 2 option मिलेंगे I want view only right का permission और साथ में debit card का option मिलेगा आपको क्या करना है edit करने के लिए आपको debit card वाले option में जाना है अपना debit card number expirated और debit card का ATM pin number four digit का fill up करना है fill up करने वा आपको set M pin वाले option में जाना है then is 4 digit का एक आपको M pin create कर लेना है जो unique होना चाहिए जब M pin डाल लेते हैं डालने के बाद आपको proceed वाले option पर click करना है और दुबारा फिर से आपको M pin को उसी को fill up करना है देन इसके बाद आपको set M pin वाले option पर click करने के बाद आपको यहाँ प में जाने के बाद आप आप यहाँ पर M pin देखिए M pin मांगेगा तो login करने के लिए सबसे पहले अपना जो M pin बना इसको डालना है देन विसके बाद login कर लेना है login करने के दौरार आपको manage additional authentication का option मिलेगा जिसमें IB password M pin और साथ में biometric option यहाँ पर देखने मिलेगा अपने हिसा password में जाके mobile OTP को आपको select करना है जिससे mobile OTP से बार बार आप यहाँ पर इसको login कर पाईएगा यह select करने के बाद आपको save change वाले option पर click करना है और यह successfully आप add हो जाएगा देन ओके पर click करना है देन उसके बाद फिर से आपको skip में जाना और home screen आपको यहाँ पर allow हो जाएग जो भी data है वह आपको यहाँ पर देकने मिलेगा देन उसके परकाद से स्कॉल करें वाद आपको my card वाले option में जाना है my card वाले option में जाने के बाद आपका जो भी debit card है वो debit card आपको यहां पर सो जागा अगर debit card expired रहेगा तो आपको यहां पर debit card fail का option मिलेगा तो अपना debit card देख लेना है और उस debit card को आपको यहां पर क्या करना है सबसे पहले select कर लेना है तो अगर आप इस परकार से select कीजिएगा यह debit card सो होगा नीचे में आपको सेट limit channel वाले option पर क्लिक करना है और क्लिक करने बाद आपको domestic international का option मिलेगा डोमेंस्टिक में आपको ATM विद्वर काप्स मिलेगा इसको अन करना है और डेली तरली आपको केत्रा Uhा 맞ив करना वह ह przestपर सकते है इकशी चैड कर बाद करना है और लिपकर से अगर आपको ईंटर्नेशनल अगर सेड करना है तो आपको सेड करना है तो और यह करने कर देविड कार्ट से जो भी आप यहां पर पेवेंट करते हैं एक कॉमर्स में यूज करते हो वो आपका पेवेंट संक्सेस्पुली हो जाए